अगर आप आशीषित होना चाहते हैं, अगर आप आशीषित जीवन जीना चाहते हैं, सफल होना चाहते हैं, प्रभावशाली बनना चाहते हैं अपने काम में, अपनी सेवकाई में, अपनी नौकरी में, अपनी मिनिस्ट्री में, तो आप पर डे परमेश्वर के वचन पर ध्यान कीजिए, मनन कीजिए। पर डे परमेश्वर के वचन को अपनी आत्मा में ग्रहण कीजिए। पर डे आप ताजा अभिषेक प्राप्त करेंगे मेरे प्रियो, और यह अभिषेक आपको ऊंचे पर लेकर के जाएगा। भजन संहिता 119 और उसका 11, मैंने तेरे वचन को अपने हृदय में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद्ध पाप ना करूं। अगर मेरे प्रियो आप परमेश्वर का वचन हर दिन आप परमेश्वर के वचन को पढ़ते हैं, परमेश्वर के वचन को सुनते हैं और परमेश्वर के वचन को आप अपने हृदय में बड़े अधिकाई के साथ में बसने दे रहे हैं, तो आपको मालूम है ये वचन क्या करेगा। ये वचन अगर आपके हृदय में है, आपकी आत्मा में है, तो ये वचन क्या करेगा? ये वचन आपको पाप करने से रोकेगा, पाप के मार्ग में चलने से रोकेगा, अपनी बनाई योजना पर चलने से आपको रोकेगा मेरे प्रियो। और आप पाप नहीं करेंगे, आप पाप करने से बच जाएंगे। आज कई मसीही लोग, विश्वासी लोग उद्धार प्राप्त करने के बाद भी पाप पर पाप करे पड़े हैं। हाँ, पाप में जिंदगी गुजारे, लगातार पाप में गिरते चले जाते हैं। सुअर के समान नहलाओ सुअर को, नहलाओ सुअर को, तो वापस वो कीचड़ में चला जाता है। हाँ, कुत्ता उल्टी करता है और वापस अपना उल्टी को चाट लेता है। आपको बता दूं, आज कई विश्वासी और कई मसीहों का जीवन बिल्कुल ऐसा ही हो गया है। हाँ, पाप का अंगीकार करते हैं, फिर पाप करते हैं। हाँ, पाप का अंगीकार करते हैं, यीशु के लहू से शुद्ध पवित्र होते हैं, फिर कीचड़ में जाकर के लोटपोट करते हैं। जानते हैं सबसे बड़ा कारण क्या है? उनके जिंदगी में वचन की कमी है, उनकी लाइफ में वचन नहीं है। अगर आपके जीवन में वचन नहीं है, आप अपनी लाइफ में बहुत मिस्टेक करोगे, अपनी मिनिस्ट्री में मिस्टेक करोगे, अपने वैवाहिक जीवन में मिस्टेक करोगे, पारिवारिक जीवन में मिस्टेक करोगे, नौकरी में मिस्टेक करोगे, बिजनेस में मिस्टेक करोगे, आप बहुत गलतियां करोगे। अगर वचन नहीं है आपकी लाइफ में, बहुत आप गलतियां करोगे अगर वचन नहीं है आपकी लाइफ में मेरे प्रियो। अगर आपके जीवन में वचन है, आप वचन से हर दिन भरते जा रहे हैं, तो आप हर दिन ताजा अभिषेक प्राप्त कर रहे हैं। और अगर आप हर दिन ताजा अभिषेक प्राप्त कर रहे हैं तो आप भरा हुआ कुंड बन रहे हैं। अगर आप भरा हुआ कुंड बन रहे हैं तो मैं आपको बता दूं मेरे प्रियो, आपका जीवन ऊंचे पर जाएगा, आप बढ़ोगे, ग्रोथ करोगे, आप उन्नति पाप प्राप्त करोगे और पाप का लेवल, पाप का जो काम है आपकी जिंदगी से कम होता चला जाएगा। हालेलुया। देखो क्या लिखा, मसीह के वचन को हृदय में अधिकाई से बसने दो और सिद्ध ज्ञान सहित, और सिद्ध ज्ञान सहित एक दूसरे को सिखाओ और चिताओ।
अब मेरे प्रिय ध्यान दीजिएगा, कुलुस्सियों 3:16 में ध्यान दीजिएगा, इसमें वचन केवल यह नहीं कहता है कि मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो, केवल इतना ही नहीं है, बात यहीं पर खत्म नहीं हो जाती। सिद्ध ज्ञान सहित, पूर्ण ज्ञान सहित परमेश्वर का वचन आपके हृदय में अधिकाई से बसने पाए। पूर्ण ज्ञान सहित, सिर्फ वचन नहीं, पूर्ण ज्ञान सहित, सिद्ध ज्ञान सहित परमेश्वर का वचन आपके हृदय में अधिकाई के साथ में बसने पाए। और आप क्या करो, सिद्ध ज्ञान सहित लोगों को सिखाओ और चिताओ। आज मैं आपको बता दूं मेरे प्रियो, आज कई लोग हैं जो बाइबल पढ़ रहे हैं, आ, वचन पढ़ रहे हैं वो, लेकिन आपको मैं बता दूं वो वचन को पवित्र आत्मा की सहायता से नहीं समझ रहे हैं, परंतु वो वचन को अपनी बुद्धि के अनुसार समझकर वचन को तोड़ रहे हैं, मरोड़ रहे हैं, वचन में मिलावट कर रहे हैं और गलत सिद्धांत वचन में मिलाकर गलत सिद्धांत और गलत शिक्षा को आज लोगों को परोस रहे हैं। मेरे प्रियो, आज, आज कई लोग हैं जो वचन का गलत अर्थ बता रहे हैं। आज लोग वचन का गलत अर्थ प्रचार कर रहे हैं, गलत सिद्धांत बता रहे हैं, गलत शिक्षा बता रहे हैं। आपको मालूम है यही कारण से इतने सारे डिनोमिनेशन बनते चले जा रहे हैं। हाँ, इतने सारे डिनोमिनेशन बनते चले जा रहे हैं। मेरे प्रियो, पवित्र आत्मा कभी भी विभाजन नहीं करता। पवित्र आत्मा एकता का आत्मा है। लेकिन आज अगर मसीहों के अंदर भी विभाजन हो रहा है, हाँ, कोई ये है, कोई वो है, हाँ, कोई ऐसा है, कोई वैसा, कोई ए, कोई बी, कोई सी है, कोई डी है, अगर यह विभाजन हुआ है तो ये पवित्र, ये विभाजन पवित्र आत्मा की ओर से नहीं है, परंतु यह विभाजन शैतान की ओर से है। पवित्र आत्मा विभाजन नहीं करता, पवित्र आत्मा एकता लाता है और ताजा अभिषेक हमेशा यूनिटी को लेकर के आता है। लेकिन हुआ क्या? हाँ, लोगों ने पवित्र आत्मा की अगुवाई में वचन नहीं पढ़ा, पवित्र आत्मा की सहायता से उन्होंने वचन को नहीं समझा, परंतु अपनी बुद्धि से वचन को समझा और तोड़ मरोड़ कर मिलावट करके उन्होंने वचन का गलत अर्थ निकाल करके गलत प्रचार किया, गलत शिक्षा दी, हाँ, गलत सिद्धांत बता दिए। और आज कई लोग भ्रम में पड़े हैं, गलत शिक्षा में पड़े हुए हैं, गलत सिद्धांतों में पड़े हुए हैं। मेरे प्रियो, गलत गलत डिनोमिनेशन खड़े हो गए हैं। इसीलिए बाइबल में स्पष्ट हमको बता दिया गया है क्या कि परमेश्वर का वचन बड़े अधिकाई के साथ तुम्हारे हृदय में बसने पाए, पर सिद्ध ज्ञान सहित, पूर्ण ज्ञान सहित। मेरे प्रियो, जब भी बाइबल पढ़ो परमेश्वर से प्रार्थना करो कि पवित्र आत्मा बाइबल पढ़ने में मेरी अगुवाई कर, पवित्र आत्मा एक एक वचन मुझे समझा, वचन की गहराई में लेकर के जा, ताकि मैं वचन को सही रीति से समझ सकूं, उसका सही अर्थ बता सकूं, हम्म, सही शिक्षा दे सकूं, सही प्रचार कर सकूं। पवित्र आत्मा, हालेलुया। मेरे प्रियो, अगर आप पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हैं तो आप मिस्टेक नहीं करेंगे, वचन का गलत अर्थ नहीं निकालेंगे, वचन को तोड़ मरोड़ कर नहीं बोलेंगे, वचन में कुछ, कुछ कम कुछ ज्यादा करके नहीं बोलेंगे। वही बोलेंगे जो पवित्र आत्मा ने आपको बताया है, वही बोलेंगे जो पवित्र आत्मा ने आपको सिखाया है। मेरे प्रियो।